आप सभी को नमस्ते प्रेविध्यारति साथियो आज का यह व्याख्यान शरद जोशी जी पर आधारित है आप इस व्याख्यान को सुनिए और शरद जोशी जी के जीवन के विभिन पहलूँ और उनकी उपलब्धियों को समझ लीजिए क्योंकि BA, BCOM, BSC, BHSC, BBA, First Year के आधार पार्टिकरम के अंतरगत, भाशा और संस्कृती वाले प्रश्न पत्र में शरद जोशी जी पहली एकाई के पार्टिकरम में सम्मिलित है तो बहुत सवभाविक है कि उनके जीवन वृत्त से सम्मंदित कुछ प्रश्न आपको परिक्षा में मिलेंगे और यह व्याख्यान उन प्रश्नों को हल करने में आपकी काफी मदद करेगा साथियों शरद जोशी जी मेरे बहुत पसंदिदा रचनाकार है और उनकी मैंने अनेक रचनाएं बहुत मन से पड़ी है शरद जोशी जी मूल रूप से मुख्य रूप से व्यंग्यकार रहे जैसा कि आप जानते हैं कि साहित्य में लेखन की अनेक विधाएं होती है जिसमें पकड़ थी जिसमें वो सिद्ध हस्त थे वो है व्यंग्य ऐसा नहीं कि व्यंग के अलावा शरद जी ने कुछ और नहीं लिखा जरूर उन्होंने कहानिया लिखी, फिल्मों के लिए उन्होंने पटकताएं लिखी, टेलिविजन के धारवाहिक के लिए उन्होंने लेखन का काम किया, लेकिन उनकी विश्व व्यापी ख्याती का मुख्य कारण है उनका व्यंग लेखन, तो कभी परिक्षा में प्रशन आत तो आप उन्हें व्यंगकार के रूप में ही चेहनित कीजिएगा। शरज जोशी जी के अगर हम जीवन यात्रा की बात करें तो हमारे लिए मद्यप्रदेश के होने के नाते, ये गाउरव की बात है कि शरज जी हमारे मद्यप्रदेश के ही थे। शरज जोशी जी का जन्म मद्यप्रदेश के उज्जैन जिसको प्राचीन काल में हम अवंति का कहते थे। उसी उज्जैन में शरज जोशी जी का जन्म हुआ। वही महकाल की नगरी उज्जैन उसमें शरज जोशी जी 21 मई 1931 को जन्म में थे। 21 मई 1931 को उनका जन्म श्रीमती शान्ती जोशी जी और आदणी श्री निवास जी जोशी जी के घर में हुआ। ये उनके मातापिता थे। उन्होंने प्रारंबिक शिक्षा और माविध्याले की शिक्षा बहुत अच्छे इस्तर से पास की। और उनकी जो साहितिक प्रतिभा थी। वो उनके प्रारंबिक दिनों में ही प्रकट होने लगी। यही कारण है कि वहाथ युवावस्था में वो अपना इस्थान बनाने में काम्याब रहे जब वो मात्र 20 वर्ष के थे यानि 1951 में तब ही उन्हें इंदावर से निकलने वाले प्रतिष्ठित समाचार पत्र नई दुनिया में काम मिल गया और 1951 से लगाकर 1956 तक वे नई दुनिया में लेखन का कारे लगातार सतत करते रहे तो इस तरह से उनके लेखन की शुरुवात हुई और जब एक बार शुरुवात हो गई तो वो कभी नहीं थमे और उन्होंने चुटिले व्यंग्यों के माध्यम से देश की सामाजी, कार्थिक, राजनितिक विसंगतियों पर दुनिया की आपदाओं पर और दुनिया की विचित्रताओं पर अपनी तिक्ष्ण, तिकी प्रहार करने वाली कलम चलाई हमें गुदगुदाया, हमें चेताया, हमें जगजोर दिया और साथी साथ में सरकारों को भी सुधार करने के लिए प्रेरित किया और कहीं-कहीं बात धिवी किया उनकी व्यंग संपदा इतनी अधीक है कि कालांतर में वह कई संगरहों में प्रकाशित हुई शुरू में तो वो समाचार पत्रों में, पत्री काओं में वो प्रकाशित होती थी जैसे मैंने अभी आपको बताये कि नई दुनिया में उनकी शुरुवात हुई बाद में मुंबई से जो निकलता है नौ भारत टाइम्स नाम का एक बहुती प्रतिश्टि समाचार पत्र है नौ भारत टाइम से ने तो शराज जी की प्रतिवा को बहुत संबान दिया और उन से काहा कि देखे शराज जी आपको प्रति दिन एक व्यंग आलेक लिखना होगा क्योंकि हमारे पाठख आपके आलेक के बहुत बड़े प्रस्वनशक है आप लिखे प्रति दिन एक व्यंग आलेक लिखना, विध्यारती साती वे बहुत बड़ी चुनोती है, रोज नया सोचना, रोज अपने इस्तर का सोचना और उसमें कोई ऐसी बात कह देना कि पाठक कहें कि हाँ ये शरत जी के कलम से निकली हुई कलागारी है उन्होंने इस चुनोती को स्विकार किया और वर्षों तक प्रति दिन शिर्षक से ही नवभर टाइम्स में वो व्यंग आलेक लिखते रहे मेरा सवभागी की मेरे इंदावर में पढ़ने के दिनों में नवभर टाइम्स में पढ़ता था और मैंने शरत जी के व्यंग लेक पढ़े बलकि यूँ कहूं कि मैं केवल उस व्यंग आलेक के लिए ही नवभर टाइम्स को खोलता था तो गलत नहीं होगा इसके अलावा हमारे देश में बहुत सारे पत्र पत्रिकाएं निकलते हैं जैसे कादंबरी का अपने नाम सुना होगा इसके अलावा सापता ही हिंदोस्तान उस समय निकलता था रविवार नाम की एक पत्रिका निकलती थी इन सब में शरद जी के लेक बहुत सम्मान के साथ इस्थान प्राप्त करते थे बाद में इन लेखों के संग्रह प्रकाशित हुए और कई सारे संग्रह अब हमारे सामने आए हैं यदि मैं उनके संग्रहों के नाम आपको बताना चाहूं तो आप नोट कर लीजी अपने दिमाग में भी और कागस पर भी कॉपी में नोट बुक में ताहिकि उत्तर बताने में आपको सुविधा हो जैसे उनका व्यंग संग्रह का सिलसिला ऐसे शुरू होता है कि परिक्रमा ये एक वस्तुत संग्रह मतलब एक किताब होती है और उस किताब का शिर्षक है परिक्रमा लेकिन उसमें छोटे-छोटे दो पेज, चार पेज के ऐसे अलग-अलग व्यंगा आलेक बहुत सारे एक खटे करके एक जग कर दिये हैं तो परिक्रमा नामक संग्रह है, दूसरा संग्रह है किसी बहाने, एक है तिलिस्म, फिर एक है रहा किनारे बैट, सिर्षक भी एक से एक अदभूत रखे हैं एक है दूसरी सतह, एक तो बड़ा अदभूत है, अजाने वाला, हम भ्रस्टन के और भ्रस्ट हमारी, इस शिर्षक से भी उनका व्यंगों का संक्लन सामने आया है यता संभव, एक और संक्लन है, जीप पर सवार इल्लियां, यह उनकी एक व्यंग रचना होने के साथ साथ, उनके व्यंग संग्रहों का शिर्षक भी है और यह आपके लिए विशेश महत पूर्ण है, क्योंकि आपके पाठिक्रम में, शरजी की विशाल रचना संसार से, जीप पर सवार इल्लियों को चुनकर आपके पाठिक्रम में रख दिया गया है, तो वो आप पढ़ी रहोंगे नहीं पढ़ा होगा तो एक वीडियो करियर एडवाइस चेनल पर पूरी की पूरे मुल पाठ को आप तक प्रसूत करता हुआ, इसमें उपलब्द है, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं इसके अलावा भी अगर अपन बात करें तो यथा संभाव नामक एक और उनकी व्यंग संकलन की कृती है इस तरह से अगर आप पढ़ना चाहते हैं उनके व्यंगों को, तो ये पुस्तिकाएं आप ले लीजिए और पढ़िए उनके द्वारा जो कहानीया लिखी गए वो भी काफी पसंद की गई और ऐसी ही उनकी कहानियों पर टीवी का एक धहरावाहिक भी बना और उस धहरावाहिक का नाम है लापतागंज लापता गंज नाम के इस धारावाहिक में बहुत मज़िदार और रोचक गिटनाओं के माध्यम से समाज की पीडाओं, समाज की तकलीफों, लोगों के दुखदर्द, समाज की विसंगतियों आम और खास के पर्क को बहुत अच्छे से समझाया गया है फिल्मों के लिए उनके लेखन को बहुत पसंद किया गया चुटीला लेखन होता था, बहुत बड़िया समवाद लिखते थे तो अगर हम बात करें कि उनके द्वारा लिखी गई फिल्में कौन-कौन सी है तो एक उत्सव नाम की फिल्म आई थी जिसमें शशी कपूर और रेखा जैसे अभीनेता अभीनेतरी थे मैंने भी देखी वो फिल्म तो उत्सव फिल्म की कहानी उन्हों नहीं लिखी थी इसके अलावा भी जैसे शितीज दूसरी है छोटी सी बात साच को आच नहीं और गोधुली ये उनके द्वारा लिखी गई फिल्म में है कभी वक्त मिले तो यूटूब पर उपलब्द है यूटूब पर आप उसको समय मिले तो देखेगा इसके अलावा टेलीवीजन सीरियल आते ने जैसे क्योंकि साज भी कभी बहुत ही आपने देखा होगा कुम-कुम वगेरा तो उस जमाने में बहुत शानदार टेलीवीजन सीरियल आते थे और उनमें से कुछ टेलीवीजन सीरियल शरच जोशी जी ने लिखे चुकि शरच जोशी जी वेंगकार थे तो बहुत सभावी थे कि उनके जो सीरियल लिखे हुए होते थे उसमें हसी मजाक वाली भी बहुत सारी बात होती थी और उस दोर में एक सीरियल तो बहुत ज़्यादा ही प्रसिद हुआ था मैं आपको उस सीरियल का नाम बताता हूँ जो उस जमाने में बहुत ज़्यादा प्रसिद हुआ था और मैंने भी वह सीरियल देखा था और उस सीरियल का नाम है ये जो है जिन्दगी अगर मेरे इस वीडियो को कुछ सीनियर गुरूजन देख रहे होंगे तो उन्हें भी यादा रहा होगा कि हाँ इस धारवाहिक को वह भी देखते होंगे विक्रम बैताल बच्चों का बहुत पसंदिदा धारवाहिक था शरजी ने लिखा सिहासन बत्तीसी अमारे यहां की प्रसिद कहानिया है उनको धारवाहिकों में बदला हमारे आदर्णी शरजोशी जी ने वह जनाब एक टीवी सीरियल था देवी जी प्याले में तुफान द कहां काम की शुरुवात की किस विधा में लिखते थे कौन-कौन से उन्होंने लेक लिखे कौन से अकबारों के लिए लिखा कौन सी फिल्म में लिखी और कौन से टीवी सीरियल लिखे ऐसी जरा बढ़िया बनाओ नोट्स और शान्दा टंक से पढ़ाई करो अब्जेक्ट और आपकी बहुत मदद करेगा इसको सब्सक्राइब किया कि नहीं कर दीजिए बेल आइकान भी प्रेस कर दीजिए साथ में बने रही है और आगे अगर हम बात करें तो उनके लेखन को बहुत माननेता मिली और उनको कई पुरसकारों के लिए चुना गया आपको पता ही है कि हमारे देश में पद्म पुरसकार होते हैं जो बहुत सरे स्टोपलब्धी अरजित करने वाले वेक्तियों को दिये जाते हैं इनमें आपने सुना होगा कि भारत रतन होता है पद्म भूशन, पद्म भूशन और पदमश्री भी इनमें से जो पदमश्री है ना ये अर्बे के वर्ष में उन्हें पदमश्री के लिए चुना गया पदमश्री को लेकर एक लंबी कहानी है कि इस पर शरजी की क्या प्रतिक्रिया थी कभी आप और हम परस पर मिलेंगे तो घटना करम मैं आपको बताऊंगा लेकिन हाल फिलाल आप परिक्षा की दरस्टी से लिखते थे उसी इसतर पर जो लिखेगा जो लेखक अपनी कलम चलाएंगे उनको हम सम्मानित करेंगे शरज जोशी में पर रश्कार hypno शिर्डेय ची अच्छ जिरू किया और 5 सितंबर 1999 को उनका दिहावसान हो गया जिस समय उनका निधन हुआ उस समय वो मद्धिप्रदेश में नहीं थे बलकि वे महरास्ट में और महरास्ट में उस समय बॉंबे या बंबई कहते थे जिसको आज हम मुंबई कहते हैं तो मुंबई में 5 सितंबर 1999 को शिक्षक दिवस के दिन शरच जोशी जी का दिहावसान हो गया शरच जी चले गए लेकिन अपने पीछे हमारे लिए छोड़ गए साहिती का इतना शान्दार भंडार कि अगर हम उससे पढ़ें तो जहां हमारी समझदारी बहुत विक्सित होग हाथी के दांत, खाने के और दिखाने के और सारी विसंगतियों पर बहुत गहरी समझ यदि हमें और आपको पैदा करनी है शरच जोशी जी जो समपदा छोड़ कर गए हैं जरा पन्ने पलट लिजिए और पढ़िए हर कॉलेज की लाइबरीरी में शरच जोशी जी का साहित प्रचूर मात्रा में उपलब्द है तो देर मत कीजिए परिक्षा के लिए तो पढ़िए ही लेकिन एक अच्छा इंसान बनने के लिए भी एक उपयोगी मनुष्य बनने के लिए भी आप शरच जी को जरूर ही पढ़िए नेहा शरच उनकी प्रतिभाशाली बिटिया है जिनने लेखन का भी काम किया साथ में टीवी सीरियल्स आधी में भी उन्होंने एक्टिंग की साथ यूँ शरच जोशी जी एक ऐसे वेखती थे और उनकी लेखनी में इतना दम था कि आपने कवी सम्मिलन सुनेंगे न जो रात्री में होते हैं गाओं में शहरों में कस्बों में अब बड़ी भीड होती है जंसमू आता है और कवी गण अपने हासी कविताओं से वीररस को पढ़ते थे और जब वो अपने व्यंग लेख को पढ़ते थे तो जनता वाहवा कर उठती थी सोचने के लिए विवश हो जाती थी तालियों की दोनी से पूरा का पूरा पांडाल गुंज उठता था ऐसे शरच जोशी जी मेरे और आपके मधिप्रदेश और हम सब के भ अंखला को हम निरंतर जारी रखेंगे क्योल अबजेक्टिव चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बाक्स में एक अन्य वीडियो की लिंक दी हुई है जिसमें शरच जोशी जी पर 19 महतुपूर्ण वस्तुनिस डिप्रशन दिये गया है इस वीडियो को सुनने क के बाद उसे भी सुन लिजिए जैसे ही आपके सामने अबजेक्टिव के उशन पढ़ेंगी हमारी करियर एडवाइस चैनल की संचाली का परिश्रमी पृति गुलवाइन जी जी वैसे ही उत्तर आपके दिमाग में आ जाएगा मुझे बोलने का उसर मिला शरच जी के बारे का पृति गुलवाइन जी जी के पृति और उनकी परिश्रमी टीम के पृति बहुत बहुत आभार आप सभी को शुब कामना है शिक्रत ही मिलेंगे हम केसी और साहितिकार के जीवन वृत्त पर चर्चा करते हुए प्रणाम